हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग Class 9 का पार्ट थर्ड कर रहे हैं, जो टाइप वाइज आप लोगों के लिए सीरीज़ चला रहे थे। और इस वीडियो में हम लोग टाइप 14 से देखेंगे। इसके पहले भी हमने 13 टाइप के मैथ को देख लिया है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ जाकर देख लीजिए, या नहीं तो आपको वीडियो के एंड में भी आपको मिल जाएगा, उस पर भी क्लिक करके आप देख सकते हो। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाता रहे। टाइप बाय टाइप हम वीडियो बता, बता रहे हैं, आपको सवाल बता रहे हैं, ताकि आपके एग्जाम में एक भी सवाल छूटने ना पाए। तो इस वीडियो के लिए हमने 500 लाइक का टारगेट रखा है, तो प्लीज़ आप लोग ज़रूर से ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। ठीक है, तो चलिए टाइप 14 को देखते हैं। कह रहा है कि निम्न में से कौन एक चर में बहुपद है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर ऑप्शन, ऑप्शन जब आप देखोगे ध्यान से तो सभी एक चर में आपको दिख रहा है। ये भी एक चर है, ये भी एक चर है, ये भी एक चर है, लेकिन बात है यहाँ पर कि कौन एक चर वाला बहुपद है आपको बताना है, इसमें से कौन एक चर में बहुपद है। ठीक है, तो देखिए बहुपद होने के लिए यहाँ पे शर्त होती है। शर्त क्या होती है, ये जो चर राशि होता है, चाहे एक्स हो चाहे वाई हो, इस पर जो पावर होती है ना, वो जो होती है वो पावर आपका पूर्ण संख्या में होनी चाहिए। ठीक है, क्या होनी चाहिए, पूर्ण संख्या होनी चाहिए। पावर आपका पूर्ण संख्या होना चाहिए। और पूर्ण संख्या क्या होता है, जीरो होता है, एक होता है, दो होता है, तीन होता है, चार होता है, पाँच होता है। ठीक है, और प्राइम नंबर जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, वो होनी चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि कभी भी जो एक्स, सी सिंपल सी बात है, जो कोई भी एक्स हो वाई हो, उस पर पावर आपका माइनस नहीं होना चाहिए, बटा में नहीं होना चाहिए। ठीक है, ऋणात्मक पावर नहीं होना चाहिए, तभी वो आपका क्या होगा, बहुपद होगा। तो पहली बात तो हमने देखा कि यहाँ पर सभी जो है एक चर वाले हैं, लेकिन इस टी का मतलब होता है रूट में अगर कोई एक्स है तो इसका मतलब होता है रूट इस पर एक्स पे पावर वन बाई टू हो जाता है, तो पावर बटा में आ गया, तो टी पे पावर हाफ हो गया। ठीक है, तो ये नहीं होगा। ठीक है, पहला तो बी ऑप्शन कट गया। अब हम बात करेंगे इस वाले पे, तो इस वाले को अगर आप देखो यहाँ पे पावर वन है, अगर कोई भी पावर नहीं है तो वन है, लेकिन जब इसको हम ऊपर ले जाएंगे तो ये माइनस वन हो जाएगा, तो इस कारण से ये भी नहीं होगा। उसी प्रकार से नीचे आप देखो यहाँ पे x है, तो इस x को जब आप ऊपर ले जाओगे तो माइनस वन पावर लग जाएगा यहाँ पे, तो x प्लस एक्स माइनस पे x पे पावर माइनस वन हो जाएगा, तो ये भी नहीं होगा। आपका बच गया सिर्फ ए ऑप्शन। ए ऑप्शन एक ऐसा है जिस पर x पे पावर दो है और यहाँ पे x पे पावर वन है, तो यही आपका हो जाएगा एक चर में बहुपद। ठीक है, अब आते हैं दूसरा, देखो निम्न में से कौन बहुपद है आपको बताना है। तो बताओ इसमें से कौन बहुपद होगा, इस ये होगा नहीं रूट वाला, सिंपल सी रूट के अंदर एक्स वाई जेड रहेगा, नहीं होगा, ठीक है। अब ये देखो ये ऊपर जाएगा तो माइनस ले लेगा वन पावर, ये भी नहीं होगा। इसमें पहले से माइनस दो पावर है, ये भी नहीं होगा, तो इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। अब हम बात करें क्वेश्चन नंबर तीन में, कह रहा है निम्न में से कौन बहुपद है। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि ये रूट में है, ये नहीं होगा। उसके बाद अगर आप देखो तो ये भी आपका रूट में है, तो ये भी नहीं होगा। इस पर अगर हम बात करें तो यहाँ पे यू पे पावर हाफ हो गया, तो ये भी नहीं होगा। बच गया आपका option number B, option number B हमारा आंसर हो जाएगा। अब आते हैं अगला सवाल, देखिए कह रहा है यहाँ पे निम्न में से कौन बहुपद नहीं है, आपको बताना है कि कौन बहुपद है नहीं पूछ रहा है, कौन बहुपद नहीं है आपसे पूछ रहा है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे सभी, ये जो रूट टू है इसको वाई से कोई मतलब नहीं है, वाई पे पावर तीन हो गया, ये पॉजिटिव है, ये रूट थ्री है, वाई बाहर है तो ये वाई पे पावर वन हो गया, ये होगा, ठीक है, बहुपद हो जाएगा। यहाँ पे आप देखो तो एक्स पे पावर दो है, यहाँ पे एक्स पे पावर वन है, तो ये भी बहुपद हो जाएगा। यहाँ पे कौन नहीं होगा तो ये वाला एक्स नीचे वाला एक्स जब ऊपर जाएगा तो वो माइनस पावर ले लेगा, है ना, क्या हो जाएगा, एक्स पे पावर माइनस वन हो जाएगा। तो इस कारण से ये वाला ऑप्शन नंबर ए हमारा बहुपद नहीं होगा, ठीक है। चलिए टाइप फिफ्टीन को देखते हैं, ठीक है। पंद्रहवां टाइप को देखेंगे कि क्या पंद्रहवां टाइप में कौन सा सवाल आ, आ सकता है आपके एग्जाम में। कह रहा है निम्न में से कौन रैखिक बहुपद है, आपको एक रैखिक बहुपद को पहचानना है। तो रैखिक बहुपद का मतलब हो गया, देख लीजिए क्या होगा, ये द्विघात हो गया, ये त्रिघात हो गया, ये भी त्रिघात हो गया, लेकिन यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी ये आपका रैखिक हो जाएगा, ठीक है। आ जाते हैं, कह रहे हैं निम्न में से कौन द्विघाती है जिसका पावर दो घात में होगा, कौन है आपको दिख रहा है बताओ, तो ये आपको दिख रहा है ऑप्शन नंबर सी दिख रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या है, निम्न में से कौन त्रिघाती है, किस पे पावर तीन है ये दिखाओ, तो ऑप्शन नंबर डी पे दिख रहा है आपको त्रिघाती, ठीक है। चलते हैं कुछ टाइप सोलह में। टाइप सोलह में आपको जो सवाल पूछेगा वो इस तरह से पूछता है कि बहुपद पाँच पे पाँच x cube plus four x square plus seven x का घात क्या है। जब कभी भी आपसे घात पूछ लेना तो जो आपका एक्स का वैल्यू होता है ना उस पर सबसे बड़ा पावर वही उसका घात होता है। तो सबसे बड़ा पावर आपको यहाँ पे तीन दिख रहा है तो तीन इसका आंसर हो जाएगा। कह रहा है बहुपद two minus y square minus y cube minus two पे वाई पे पावर आठ, इसका घात क्या हो जाएगा, तो सबसे बड़ा कौन है यहाँ पे आठ, तो आठ आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। टाइप सेवनटीन में आते हैं। टाइप सेवनटीन में कह रहा है कि टू माइनस एक्स का स्क्वायर प्लस एक्स में एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या होगा। आपको यहाँ पर इसका गुणांक बताना है। गुणांक का मतलब हो गया, जैसे आपको एक्स स्क्वायर के बारे में बोला तो आप सिर्फ एक्स को मत देखना, आप एक्स स्क्वायर को देखना। तो एक्स स्क्वायर के साथ कौन सा नंबर गुना में है, तो आप बोलोगे कोई भी नंबर गुना में नहीं है। जब कोई भी नहीं रहता है तो वन रहता है, ठीक है। और वन और उसके आगे वाला चिन्ह को देखना है, आगे में माइनस है तो माइनस लिख देना, प्लस है तो प्लस लेना, तो माइनस है तो माइनस वन हो गया, ऑप्शन नंबर ए।
अब देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, पाई बटा two x square plus x में एक्स स्क्वायर का गुणांक पूछा है, तो आप एक्स स्क्वायर वाला को देखिएगा, एक्स को नहीं देखना। जब एक्स के बारे में बोलेगा तब एक्स को देखेंगे। यहाँ पे एक्स का स्क्वायर का बोला है गुणांक, तो एक्स के स्क्वायर के साथ आप बताओ एक्स स्क्वायर के साथ कौन सा नंबर गुना में है, तो पाई बटा टू गुना में है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए टाइप अठारह में चलते हैं। टाइप अठारह में कह रहा है कि x बराबर जीरो के लिए बहु बहुपद five x minus four x square plus three का मान क्या होगा। ऐसा सवाल जब आपके पास आ जाए तो इसके कहने का मतलब है कि x का मान ज़ीरो आपको बता दिया, तो जहाँ कहीं भी आपको x दिखेगा ना वहाँ पे आप ज़ीरो पुटअप कीजिएगा। जैसे यहाँ पे देखिए फाइव एक्स को फोर एक्स को मैंने सवाल लिख दिया, अब x का जगह पे जीरो रख दिया, x पे जीरो रख दिया, जीरो को पाँच से गुना करोगे जीरो आ जाएगा, जीरो को चार से गुना करोगे जीरो आ जाएगा, बच जाएगा आपका सिर्फ तीन, तो ऑप्शन नंबर तीन, आप ऑप्शन नंबर बी यानी तीन आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। टाइप उन्नीस में आइए। उन्नीसवां टाइप में देखिए क्या क्या आएगा, पी एक्स बराबर एक्स प्लस फाइव के शून्य का आपको इस तरह से इक्वेशन देगा, बोलेगा इसका शून्य क्या है। जब कभी भी ऐसा इक्वेशन आपको दे दिया जाए तो कुछ मत कीजिएगा, एक्स प्लस फाइव बराबर जीरो कर देना और एक्स का वैल्यू निकाल देना इस तरफ, तो फाइव जाएगा माइनस फाइव हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए टाइप ट्वेंटी। टाइप ट्वेंटी में आपसे कह रहा है कि एक्स पे power cube plus three x square plus three x plus one को एक्स प्लस वन से भाग देने पर क्या शेषफल मिलेगा। इस तरह से भी सवाल काफ़ी बार पूछा जाता है, ठीक है। तो इस सवाल को भी देख लीजिए अच्छे से आप। तो देखिए आपको भाग देना था x प्लस वन से, तो x का वैल्यू निकाल लेना, माइनस वन आ जाएगा। तो उसके बाद इक्वेशन को लिख लेना, जहाँ जहाँ पर भी x है वहाँ वहाँ पर माइनस वन रख दो, ठीक है, वहाँ वहाँ पे माइनस वन रख दो। तो माइनस वन पे पावर क्यूब है तो क्यूब आप करोगे माइनस वन गुना प्लस वन हो जाएगा, फिर माइनस वन से गुना करोगे तो फिर माइनस वन हो जाएगा। यानी अगर आपका ये विषम घात हो जाएगा, विषम संख्या हो जाएगा, तो जो है वही रह जाएगा, तो माइनस वन हो गया। अब देखो यहाँ पे स्क्वायर, यहाँ पे सम संख्या का पावर है, तो ये माइनस वन गुना माइनस वन प्लस वन हो जाएगा, प्लस वन को तीन से गुना करोगे तो तीन आ जाएगा, इसको तीस से गुना करोगे तो माइनस तीन आ जाएगा ये। अब इसको हम ठीक करते हैं, ठीक है, थोड़ा सा इसको सुधार करोगे तो माइनस वन प्लस तीन, ये ब्रैकेट हटेगा तो प्लस माइनस माइनस तीन plus one, minus plus minus minus plus minus, ये आपका कैंसिल हो गया, बचा कुछ नहीं तो जीरो बचेगा, आपका आंसर हो जाएगा जीरो। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस तरह के वीडियोस को देखने के लिए, और आने वाले समय में क्लास टेन की तैयारी के लिए जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके रखिए, और WhatsApp group को ज्वाइन करना बिल्कुल भी ना भूलें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो जरूर उसको जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, thank you.